अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर बैनर ऐड को शो कराएंगे। तो उसके लिए आप जो है कैरोजल का यूज़ कर सकते हैं। और कैरोजल के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली गूगल पे एक सर्च कर लेंगे कोई भी पैकेज और उसका यूज़ करके कैरोजल क्रिएट करेंगे। आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, जैसे कि एक्सपो कैरोजल करके सर्च कर लेंगे, एक्सपो कैरोजल, और काफ़ी सारे इसमें कैरोजल के ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। आप किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ से देखिए आप सेकंड वाला ट्राई कर सकते हैं, रिएक्ट नेटिव एक्स कैरोजल, इस पर क्लिक करिए तो इसका डॉक्यूमेंटेशन ओपन होगा या फिर इसका डायरेक्ट एग्जांपल भी ओपन हो सकता है, क्योंकि ये npm.js पे नहीं था, डायरेक्ट इसका कोड हमको मिल जाएगा। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से इसका कोड है और कैसे आपको इसको यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए आपको कुछ इस तरीके से इसको इंपोर्ट करना पड़ता है और उसके लिए आपको चाहिए डेटा, तो इसी डेटा का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में नीचे स्क्रॉल करिए और यहाँ पे रेंडर आइटम है, देखिए कुछ इस तरीके से, और कैरोजल कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, जो कि ठीक ठाक है। हम इसी का इस्तेमाल कर लेंगे। तो चलिए पहले शुरू हम क्या करेंगे, एक न्यू कंपोनेंट क्रिएट करेंगे। फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, उसको step by step copy paste कर लेंगे। कॉपी पेस्ट तो बहुत सिंपल है। पहले शुरू हम क्या कर लेंगे, इसका जो भी डेटा है ना उसको सेपरेटली एक फाइल के अंदर ऐड कर लेंगे। तो चलते वापस VS code में और यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए हमने डेटा के नाम से एक फोल्डर बनाया था, इसी में हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल बनाएंगे और इसका नाम मैं रखता हूँ banner data.js और सिंपली ये जावास्क्रिप्ट की फाइल है। इसमें हम क्या करेंगे, ये जो भी डेटा है ना इसी को as it is copy paste कर लेंगे। सो यहाँ से आप क्या करें, डेटा के एरे को कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको पेस्ट कर देंगे यहाँ पर पेस्ट, और साथ ही में मैं इसको एक्सपोर्ट भी कर देता हूँ। तो इस कॉन्स्ट से पहले आप क्या करें, लिखे एक्सपोर्ट कॉन्स्ट, और ये डेटा है ना, सो डेटा के बदले हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे बैनर डेटा, कुछ इस तरीके से। सेव कर लेते हैं इसको, तो ये ऑटो फॉर्मेट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे हमारे पास देखिए कवर इमेज URL है, उसके बाद में फिर कॉर्नर लेबल है और फिर लेबल टेक्स्ट भी है। तो जो चीज़ें हमको लगती है वो यूज़ करेंगे, बाद में हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक न्यू कंपोनेंट क्रिएट करेंगे। सो इस कंपोनेंट के अंदर आप क्या करें, न्यू फोल्डर बना ले और इसका नाम मैं रखता हूँ बैनर, तो बैनर, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल बनाएंगे banner.js। इसमें हम क्या करेंगे, जो भी कोड है इसको as it is copy paste भी कर सकते हैं। तो देख लेंगे कैसे इसने जो है इसको डिस्ट्रक्चर किया हुआ है। पहले शुरू देखिए यहाँ पर एक रेंडर आइटम के नाम से एक फंक्शन है और इस फंक्शन के बाद में एक और रिटर्न स्टेटमेंट है जिसमें कैरोसेल है और साथ ही में देखिए स्टाइलिंग भी है। तो स्टाइलिंग में क्या करता हूँ, पहले शुरू कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ पूरा। तो यहाँ से आप क्या करें, स्टाइल को कॉपी कर ले, पूरा स्टाइल मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको फंक्शनल कंपोनेंट बना देंगे, RNFE React Native functional component with export. साथ ही में टॉप पे पहले शुरू स्टाइल शीट को ऐड कर देंगे, सो स्टाइल शीट, और यहाँ पर लास्ट में इसको पेस्ट कर देंगे। सेव कर लेते हैं इसको।
तो सारा CSS code हमने पेस्ट कर दिया। इसके बाद में हम क्या करेंगे, जितना भी इसके अंदर कोड है उसको कॉपी पेस्ट कर लेंगे। सो चलते वापस, देखिए रिटर्न में व्यू है, सो इस रिटर्न को भी आप एज it is copy कर सकते हैं या फिर स्टार्ट से करिए, ठीक है। यहाँ पर जो कॉन्स्ट है ना रेंडर आइटम, यहाँ से लेके आप क्या करें, जितना भी रिटर्न स्टेटमेंट है यहाँ तक के रिटर्न है तो इसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आप क्या करें, वापस आए कंपोनेंट के अंदर और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पूरा का पूरा रिटर्न रिमूव कर लेंगे और डायरेक्टली जो है टोटल पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर सेव कर लेते हैं इसको। जैसे सेव करेंगे तो एप्लीकेशन को रिलोड भी कर ले ताकि यहाँ पर हमको इफेक्ट भी नजर आए। सो यहाँ पर हमने एप्लीकेशन को रिलोड कर दिया। अब इसको हम क्या करेंगे, होम पेज में ऐड कर देंगे कैटेगरीज के बाद में। तो यहाँ पर कैटेगरीज के बाद में आपको लिखना है बैनर और यहाँ पे आप लिखेंगे banner self close tag. Save कर लेते हैं इसको। सेव करेंगे तो एरर शो करेगा और स्टाइल शीट का एरर है, चेक कर लेते हैं। जो भी कॉपी पेस्ट में एरर आए होंगे उसको फिक्स कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Style sheet double double import हो गया, सो इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। सेव कर लेंगे इसको। उसके बाद में विड्थ है, सो विड्थ I think इसने डायरेक्टली विड्थ को ऐड किया हुआ है, एक बार क्रॉस चेक कर लेंगे। ऊपर इंपोर्ट्स देख लेंगे विड्थ इसने कैसे गेट किया हुआ है। देखिए यहाँ पर इसने विंडोज में से डायरेक्ट विड्थ को जो है गेट किया हुआ है और यहाँ पर कैरोजल का इंपोर्ट भी चाहिए, तो ये दोनों को हम क्या करेंगे, या फिर पूरा इंपोर्ट मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसमें डायमेंशन भी है, इमेज भी है, तो ये सारी चीज़ें भी चाहिए। तो इसी को हम क्या कर लेंगे, कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आप टॉप पे पेस्ट कर लें इसको। सो यहाँ पर इसको कट कर लेंगे पहले शुरू, और रिएक्ट को एज it is रखता हूँ क्योंकि मैंने उसका इंपोर्ट कॉपी नहीं किया था। अब पेस्ट कर लेंगे, सेव कर लेते हैं इसको और नीचे रिलोड कर देंगे एक बार। और यहाँ पर एरर शो कर रहा है, रिस्पॉन्स एरर आ रहा है और हमने इस पैकेज को भी इंस्टॉल नहीं किया है, तो पहले शुरू इसको इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। सो सर्वर मैं क्लोज कर देता हूँ, Ctrl C, और हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे npm i, फिर पैकेज को पेस्ट कर देंगे react native x carousel, इतना लिख के आप एंटर प्रेस करिए तो ये पैकेज आपके रिएक्ट नेटिव की एप्लीकेशन में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। छोटा सा पैकेज है, फटाक से ये डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं आप ऑलमोस्ट ये डाउनलोड हो चुका है। तो ये डाउनलोड हो गया। हम क्या करेंगे, फिर से सर्वर को रिस्टार्ट कर देंगे। सो npm start, और फिर से एमुलेटर को हम क्या करेंगे, यहाँ पर रिलोड कर देंगे। तो जैसे बंडलर रन हो जाता है, वापस से ई प्रेस करेंगे, फिर से हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर रिस्टार्ट हो जाएंगी। अगर यहाँ पर कुछ भी ग्लिच होता है तो आप क्या करें, यहाँ पर आर को प्रेस कर दें। यहाँ पर देखिए एक और एरर है, प्रॉपर्टी डेटा। अब ये डेटा क्यों नहीं मिल रहा है इसको, क्योंकि हमने डेटा को सेपरेट फाइल के अंदर ऐड किया हुआ है। कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप, यहाँ पर हमने एक सेपरेट फाइल बनाया है बैनर डेटा के नाम से। तो हमको क्या करना पड़ेगा, डेटा की जगह इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। अब पहले शुरू देख लेते हैं डेटा कहाँ पर इंपोर्ट है। ये डेटा एज अ आर्ग्यूमेंट है तो इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है।
नीचे स्क्रॉल करिए, यहाँ पे देखिए डेटा का एक वेरिएबल है, इसके अंदर जो है डेटा को पास कराना पड़ता है। तो हम क्या करेंगे, इस डेटा को कट करेंगे, इसके बदले लिखेंगे बैनर डेटा। देखिए आपको सजेशन शो करेगा और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं यह है डेटा का फोल्डर, उसके अंदर हमारे पास एक बैनर डेटा के नाम से फाइल है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे और टॉप पे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए फाइल भी ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएंगी। आपके केस में अगर नहीं हो रहा है तो आप मैनुअली कुछ इस तरीके से उसको इंपोर्ट करिए। अब मैं इसको सेव कर लेता हूँ और यहाँ पर तो कोई भी रिजल्ट अभी दिखाई नहीं दे रहा है, देख सकते हैं आप। हमने इसको होम में ही ऐड किया था ना, एक बार चेक कर लेंगे। देखिए बैनर तो हमारे पास सक्सेसफुली इंपोर्ट है, इसमें कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक h1 add करके देख लेता हूँ, सिर्फ टेस्ट पर्पज के लिए कि सही में डेटा हमको मिलता है या नहीं। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ बैनर डेटा सेव, और यहाँ पर अच्छा h1 में लिख लिया ना हमने, इसके बदले इसको लिखना पड़ेगा टेक्स्ट के अंदर। सो टेक्स्ट ओपनिंग और क्लोजिंग टैग। और जैसे हमने टेक्स्ट में लिखा तो कुछ भी डेटा यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, तो CSS में कुछ इश्यू होगा। देखिए फ्लेक्स 1 है ना, इसको यहाँ से रिमूव कर लेंगे तो अब बराबर से शो कर रहा है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास फ्लेक्स 1 है हेडर के ऊपर, देख सकते हैं आप। तो एक ही उसमें जो है दो दो फ्लेक्स 1 हम यूज नहीं कर सकते। और इसकी विड्थ भी चेंज कर लेंगे हम, जैसे कि विड्थ देखिए यहाँ पर 0.9 है ना, इसको जो है 1 कर लेता हूँ मैं, ठीक है, विड्थ 1 सेव। तो यहाँ पर इंटायर विड्थ इसने ले लिया। और हाइट ज़्यादा हो रही है ना इसकी, हाइट कम करके देख लेते हैं, 4 कर देते हैं इसको। अब ठीक है, अब ठीक ठाक लग रहा है। और ये बॉर्डर रेडियस हमको नहीं चाहिए। यहाँ पर देखिए कार्ड रैपर के अंदर जो है ना बॉर्डर रेडियस है, तो इसको कमेंट आउट कर देता हूँ सेव। तो देखिए अब बराबर से आ रहा है। और इस टेक्स्ट को रिमूव कर लेंगे, सिर्फ टेस्ट के लिए हमने जो है ऐड किया हुआ था, तो इसको यहाँ से रिमूव कर लेंगे। अब ठीक ठाक है, यहाँ पर आप स्लाइड भी कर सकते हैं इसको, और ठीक ठाक बैनर लग रहा है। और क्या चीज़ें हम कर सकते हैं एक बार देख लेते हैं। इसमें ये कंटेनर है, इसमें बैकग्राउंड कलर है, अलाइन किया हुआ आइटम्स को। उसके बाद में कार्ड कंटेनर है, इसमें भी सेम चीज़ है, और विड्थ इसमें भी सेट किया हुआ है। और ये जो विड्थ आ रही है ना, ये डायमेंशन की मदद से जो है गेट किया हुआ है। तो आप इस तरीके से भी जो है डिवाइस की विड्थ को गेट कर सकते हैं। आप डायमेंशन में से जो है विंडोज़ की विड्थ को जो है गेट कर सकते हैं। यहाँ पर डीस्ट्रक्चर किया हुआ है, डायमेंशन के अंदर विंडो है, विंडो के अंदर जो इसकी विड्थ है उसको यहाँ पर डीस्ट्रक्चर किया हुआ है। डीस्ट्रक्चर मतलब क्या है कि एक्सट्रैक्टिंग वैल्यूज, विंडोज में से वैल्यू को एक्सट्रैक्ट किया, विंडो के अंदर हमको हाइट और विड्थ मिलती है, तो इसने डायरेक्टली जो है विड्थ को डीस्ट्रक्चर कर लिया ताकि हम उसको कहीं से भी यूज कर पाए। और यहाँ पर जो भी है आप एज it is carousel का यूज कर सकते हैं। बाद में हम जब डेटा के साथ में इसको बाइंड करेंगे तो यहाँ पर वैल्यूज को चेंज कर देंगे। अभी फिलहाल के लिए जो है इतना काफ़ी है। और क्या कर सकते हैं इसमें आप, और हाँ इसके क्लिक पे भी हम क्या कर सकते हैं, ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। यानी हमको पता भी चलना चाहिए ना कि कौन सा आइटम यहाँ पर क्लिक हुआ है। तो उसको हम कैसे करेंगे, ये जो रेंडर आइटम है ना, इसमें देखिए कंटेनर है, कंटेनर के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रेसेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो प्रेसेबल ओपनिंग और क्लोजिंग टैग, और जो सेकंड व्यू है ना, तो इस व्यू को यहाँ से हम क्या करेंगे, कट कर देंगे। कार्ड रैपर का जो व्यू है इसको यहाँ से कट करके प्रेसेबल के अंदर इसको पेस्ट कर देंगे, सेव। और इसके ऑन प्रेस पे क्या करेंगे, हम यहाँ पर चेक करेंगे कि वैल्यू बराबर से पास होती है नहीं। तो हम क्या कर सकते हैं, प्रेसेबल के ऑन प्रेस पर एक इनलाइन एरो फंक्शन कॉल कर लेंगे। सो इनलाइन एरो फंक्शन, इसमें हम अलर्ट का यूज कर सकते हैं और यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्लिक, सेव करके एक बार चेक कर लेंगे। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए बराबर से ये क्लिक हो रहा है। और इसको इन्हेंस कर सकते हैं हम। यहाँ पे अगर हमारे पास आईडी है कि एक बार चेक कर लेंगे, ये बैनर डेटा है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, आईडी भी ऐड कर सकते हैं। सो अंडरस्कोर आईडी की फील्ड में ऐड कर देता हूँ, कॉपी, और इसी को हम क्या करेंगे, सभी में ऐड कर देंगे। सो सेकंड वाले में भी पेस्ट, इसकी आईडी चेंज कर देंगे, इसको कर देंगे सेकंड। सेम उसी तरीके से इसको भी कॉपी करके थर्ड वाले में ऐड कर देंगे, आईडी आप यहाँ पर चेंज कर ले। सेम उसी तरीके से लास्ट वाले में भी आप इसको कट करके पेस्ट कर ले, कॉपी करके पेस्ट कर ले। ये है 4। अब हम क्या करेंगे, इसकी आईडी भी गेट करेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या क्लिक हो रहा है उसके बेस पे हम क्या कर सकते हैं, यूजर को रिडायरेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए इसमें कोई प्रोडक्ट है और वो जैसे यूजर इस पर क्लिक करेंगे तो वही प्रोडक्ट सेलेक्ट हो रहा है या नहीं, वो हमको चेक करना है। तो आईडी सबकी यूनिक है, तो इसके बेस पे भी हम कर सकते हैं। चलते वापस बैनर जेएस में, और इसमें हम क्या करेंगे, आईडी को यहाँ पर पास करा देंगे। अब आईडी कहाँ से आएंगी, ये आएंगी डेटा में से, और डेटा को हम क्या कर रहे हैं इसमें एज अ आर्ग्यूमेंट रिसीव कर रहे हैं। अब इसमें जो लॉजिक यूज किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर इसको टेस्ट करने वाले हैं। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर डेटा की मदद से अंडरस्कोर आईडी की फील्ड को गेट करना है। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर इसको डायनेमिक बना लेंगे। सो डायरेक्ट आप डेटा का यूज कर सकते हैं, data dot underscore ID। Save कर लेते हैं इसको और चेक कर लेंगे एक बार। अब यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए सेकंड वाला सेलेक्ट हो रहा है, क्लिक करते इस पे तो थर्ड वाला हो रहा है और ये फोर्थ वाला है, तो बराबर से यहाँ पर काम कर रहा है। फर्स्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा एनिमेशन फास्ट है, इसको भी आप फर्दर चेंज कर सकते हैं। इसका डॉक्यूमेंटेशन एक बार ज़रूर देखें कैसे ये काम करता है। सो यहाँ से आप देख सकते हैं, ये तो एग्जाम्पल हो गया। अगर आपको ऑफिशियल देखना है तो आप इस पैकेज को कॉपी करें और npm.js पे आप इसको सर्च कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से ये ओपन हो रहा है। ऑफिशियल होम पेज यहाँ पर है, तो आप इस पर क्लिक करिए, कैसे काम करता है नीचे आपको मिल जाएंगे। देखिए शोकेस, यूजेज, प्रॉप्स कैसे पास कर सकते हैं, layout, parallel X, image, pagination, ये सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगा। देख सकते हैं आप, कंप्लीट एग्जाम्पल आपको मिल जाएगा। अगर आपको कुछ भी चेंज करना है तो आप इसका डॉक्यूमेंटेशन फॉलो करके चीज़ों को चेंज कर सकते हैं। और अभी फिलहाल के लिए तो ठीक ठाक लग रहा है, देख सकते हैं आप। इस पर जैसे क्लिक होंगे तो बराबर से आईडी भी गेट हो रही है। बाद में जो भी डेटा हमारा खुद के डेटाबेस से आएगा तो इमेज भी हम क्या कर सकते हैं, हमारी खुद की सेपरेट ऐड कर सकते हैं। और एडमिन पैनल से भी हम क्या कर सकते हैं, एक सेपरेट फॉर्म इसके लिए बना सकते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ जो है बैनर पर काम होगा। उसके बाद में अगर आपको देखिए यहाँ पर जो आइकन्स है ना, तो ये थोड़े से अलग अलग लग रहे हैं, फॉन्ट ऑसम। तो मैं क्या करता हूँ, इन आइकन को जो है ना चेंज कर लेता हूँ। हम क्या कर लेंगे, पहले शुरू देख लेंगे।
एंड डिज़ाइन आइकॉन यूज़ कर लेता हूँ मैं, उसमें ज़्यादा ठीक ठाक लग रहे थे मुझे, मैंने चेक किया था, एक बार मैं बता देता हूँ आपको। इस पैकेज का नाम क्या था, React vector icons. First link आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से हम मोबाइल करके सर्च कर लेंगे। सो मोबाइल फर्स्ट लिंक मिल रहा है देखिए एंड डिज़ाइन में, तो मोबाइल 1 करके है, तो कॉपी कर लेंगे इसको। और मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कैटेगरीज का जो डेटा है ना उसमें पहले शुरू चेंजेस कर लेंगे। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मोबाइल 1, उसके बाद में लैपटॉप है, सो यहाँ पे हम लैपटॉप भी सर्च कर लेंगे, लैपटॉप एंड डिज़ाइन में से कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। सो मेक श्योर यहाँ पर लिखा हुआ रहता है एंड डिज़ाइन, सेम आप फॉलो कर सकते हैं या फिर आपको जो भी आइकन पसंद है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में हम क्या करेंगे, थर्ड है डेस्कटॉप, तो यहाँ पे हम डेस्कटॉप सर्च कर लेंगे, डेस्कटॉप। देखिए यहाँ पर icon font desktop and design में से है, इसी को हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, पेस्ट। फिर टैबलेट है, सो टैबलेट भी आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, टैबलेट, टैबलेट 1 करके है, सो कॉपी और यहाँ पे हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे इसको। उसके बाद में हेडफोन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे हेडफोन, ईयरफोन करके सर्च कर लेते हैं। ईयरफोन जो है अवेलेबल नहीं है एंड डिज़ाइन में, सो इसके बदले हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर स्टार्ट में देखिए एंड डिज़ाइन के जितने भी आइकन आ रहे हैं ना, इसमें से जो है एक आध हेडफोन के लिए देख लेंगे हम। तो देखिए कस्टमर सर्विस है ना, सो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ये आइकन हम यूज़ कर सकते हैं। सो हेडफोन के बदले कस्टमर सर्विस आइकॉन। और फिर एक्सेसरीज है, तो एक्सेसरीज के लिए कोई भी एक आप मेन्यू यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम देख लेंगे कोई लगता है कि इसमें से ठीक ठाक कोई दूसरा ठीक ठाक हमको दिखता है तो हम उसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला ठीक है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आएंगे वापस VS code में और लिस्ट के बदले इसको पेस्ट कर देंगे, सेव कर लेते हैं इसको। और जैसे सेव करेंगे ना तो देखिए यहाँ पर आइकॉन्स जो है बराबर से शो नहीं करेगा, क्योंकि अभी लाइब्रेरी कौन सी यूज़ कर रहे हैं, एंड डिज़ाइन की। और इससे पहले हमने क्या किया था इसमें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए हमने इसको जो है फॉन्ट ऑसम में से गेट किया था, तो इसके बदले आपको क्या करना है, सिंपली पैकेज का नाम चेंज करना है। फॉन्ट ऑसम को आप कट करेंगे, इसके बाद में आप लिखेंगे एंड डिज़ाइन, इतना लिख के आप सेव करिए। तो देखिए परफेक्टली आइकन्स यहाँ पर शो कर रहे हैं, देख सकते हैं आप। और आप चाहें तो यहाँ पर फॉन्ट ऑसम का जो टेक्स्ट हमने लिखा था ना इसको भी चेंज कर सकते हैं। कैसे, सिंपली एंड डिज़ाइन को कॉपी करेंगे, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसी तरीके से आपको क्या करना है, फॉन्ट ऑसम के बदले आपको लिखना है एंड डिज़ाइन आइकॉन। सेव कर लेते हैं इसको, वापस से एप्लीकेशन को रिलोड कर देंगे तो देखिए यहाँ पर परफेक्टली जो है आइकन्स हमारे पास नजर आ रहे हैं। और आप चाहें तो इसके अंदर कलर्स भी ऐड कर सकते हैं और भी डिजाइनिंग या फिर कोई भी आपको कलरफुल आइकन्स को ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। लेकिन ये ज़्यादा ठीक ठाक लग रहा है, वरना वो काफ़ी जो है ऊपर नीचे हो रहा था। यहाँ पर देखिए परफेक्टली बैलेंस आइकॉन यहाँ पर शो कर रहे हैं, mobile, laptop, desktop, tablet, headphone. तो परफेक्टली हमारी एप्लीकेशन में देखिए कैटेगरीज और फिर बैनर की फंक्शनैलिटी बन गई। इसके बाद में हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट्स पर काम कर सकते हैं। तो सिंपली हम क्या करेंगे, एक प्रोडक्ट को डिस्प्ले कराएंगे, उसके बाद में नेक्स्ट जो है मल्टीपल प्रोडक्ट्स पर काम करेंगे और फुटर पर भी हमको अभी काम करना है।